नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करता हूँ चैनल ग्रण भूमी मैथ पे रर्वी ग्रूप डी का सेट पहले सिर्फ का क्वेशन है उन्नीस नौ दोहजार रखारा का दोस्तों इसे अच्छे से देखिएगा एक से एक क्वेशन है दोस्तों सिर्फ एक नजर और सभी कवर आईए दोस्तों पहला कोशन देखिए सिंप्लिफिकेशन से सरल करो से कुछ भी नहीं करना है सिंपल सा चीज है देखिए ब्रेकेट के अंदर बहुत मास का रूल सबसे पहले पांच से डिवाइड करिए तो कितना हो जाएगा पार सते पैतिस यानि यह हो जाएगा मा अगला कोशन देखिए दोस्तों लॉसर से दिया गया है मैंने पिछले दिन इस पर एक वीडियो भी बनाया था कि किस प्रकार भिन्नों का लॉसर मौसर आपसे पूझा जाएगा तो जो बच्चों नहीं देखा है उस वीडियो को तो जरूर जाकर प्लेलिस्ट में खोज कर देख ले दोस्तों क्यूंकि इस से रिलेक्टेट एक कोशन आपको आएगा ही और ही कंक आपका पक्का हो जाएगा तो देखे चौदा को मैं क्या लिख सकता हूं दो गुने साथ लिख सकता हूं 42 को क्या लिखूंगा साथ चेके 42 और सदतर को क्या लिखूंगा 117 अब सब्सक्राइबर 2 यहां भी है यहां भी यह उहां भी यहां नहीं है तो मैं धोलिग दूगा साथ है यहां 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 तो साथ मिलिखेंगे सिर् और जो नहीं मिलेगा उसे भी लिखना है और जो मिलेगा हमेशा उसका अधिक पावर वाले को लिखना है अब मेरे बच्चों गुणा करतो साथ च्छा के बैयालीस साथ सुमाफ कीजिए का साथ दूरी चौदा चौदा यहां बैयालीस गुणा इब्यारा चालीस दहिया चारसो चालीस और हो जाएंगे आपके चारसो पासट यानि इसका अंसर क्या हो जाएगा मेरे बच्चों 462 तो देखे कितनी आसानी से हमने इसे सौल्व कर लिया आगई सबसे पहली एक चीज आई हम आपको समझाते हैं यहां में क्या करना चाहिए देखिए थ्री और थ्री कॉमन ले लेंगे तो यहां क्या बच्च जाएगा एक सिस्क्वार क्लस वाई स्क्वार हो जाएगा और प्लस 5 एक्स वाई को ऐसे ही रहने दो उसके बाद देखो यहा तो हमने कर दिया अब आएए यानी हमें क्या करना है एकस स्क्वार प्लस वाई स्क्वार का यहां यहाँ टे मगर एक चीज और है को समझाता हूँ कि इसका मान कैसे निखाला लेंगे तो देखे दोस्तों अगर मैं आपको यहहासज आ गर करूं कि अगर मैं x plus y का मान निकालना चाहूं तो देखो इसमें क्या हो सकता है तो सीधी सी चीज़ है जो लोग algebra में देखे होंगे मेरे वीडियो को तो उन लोगों को ये ट्रिक बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा मगर मैं जो नहीं बच्चे हैं मेरे चैनल पर मैं उन्ह कुछ भी नहीं करना देखो दोस्तों नीचे a square plus minus b square होगा यानि रूट 6 का square 6 लिग दो और एक का square करके घटा दो यानि कि 6 में से 5 यहां तो clear है लॉसों लेंगे उपर में क्या होगा मेरे बच्चों एक बार इसका होली स्क्वार होगा प्लस इसका होली स्क्वार होगा या देखो वन हो गया आई बात समझ में इतनी सी चीज अब देखो क्या हो जाएगा छे और एक साथ साथ दुनी 14 14 बटे 5 तो देखो एकस प्लस y का मान आ गया 14 बटे 5 अब आगर इसे ही दोस्तों अगर आप square कर दें तो आप क्या तो देखो मेरे बच्चों x square plus y square का हमें मान तो हम यहां ऐसे लिख सकता है मेरे बाई कि देखो डारेक्ट मान में निकाल देता हूँ तो इसे ऐसे लिख सकता हूँ A plus B का whole square minus 2 AB तो देखो मेरे बाई इसका मान क्या हो जाएगा 14 बटे 5 का whole square minus 2 x y का मान 1 है तो जरा इसे मैं अगर solve करूँ तो मेरा मान कितना आ जाएग तो मेरे बच्चों आप यहां पर बिठालो और यहां पर इसके जगा में value को put कर लो solve कर लो आपका answer आना चाहिए 563 by 313 इसे आप अच्छे से solve कर लेना यह बहुत ही important सवाल है तो देखिए दोस्तों अगर मैं कुछ trick को अगर याद रखूं तो मेरा यह जो इतना लेंदी स सवाल है यह बहुत कम समय में और सडीकता से बन जाएगा तो आशा करता हूं आपको यह method समझ में आया होगा तो जिन बच्चों को अगर इसमें दिक्कत हुई होगी तो वह simplification topic को मेरे playlist में जाकर जरूर देखें चुटकियों में समझ में आएगा आईए चलते हैं अगले question कि देखें मेरे बच्चों बहुत ही मज़ेदार question है और इसका मैं एक बार पहले भी धास्व ट्रीक बता चुका हूं इस बार भी बताऊंगा ध्यान से देखना याद कर लो मेरे भाई मेताड एकदम ऐसे ही सवाल आपको एक्जाम में मिलेंगे कहा गया एक पाइप टंकी क को खाली अगर रिशाओ के द्वारा तो उसे कितना समय लगीगा तो कुछ भी नहीं करना बच्चों देखो यह समय दिया है 15 लिख दो गुणे में यह समय दिया है होल के साथ कितना समय लग रहा 20 घंटा और क्या करो नीचे इनी दोनों का माइनस कर दो बस पांच सेकंड में अंसार आ गया देखो पंदरा दुनी तीस तीन सो बटे पांच पांच अके तीस जीरो यानिके साट घंटा आपका जवाब हो गया आया मजा मेरे दोस्तों देख समीकरण से अब कोश्चन आने लगा है पिछले सेट में नहीं ता अब इधर से आना लगा है तो इसे भी अच्छे से सीखेगा और इस पर भी एक फुल कंसेप्टिव वीडियो बनाऊंगा दोस्तों उसे देखना ना भूलिएगा देखे दोस्तों अलफा तता बीटा समीक होता है अगर मैं ऐसे एक प्लस सी बराबर जीरो यह एक इस्टेंडर्ड क्वाड्रेटिक एक्वेशन होता है तो यहां पर बिठाद गया फाइप प्लस रूट टू बी की वैलिव क्या है एक्वेशन प्लस में होना चाहिए तो बीकी वैलिव एक्स वाले के बगल में जो गुनज रहता है उस वह होता है यानि 4 plus root 5 लिख दिया हमने मगर देखो यहां plus होना चाहिए equation मगर यहां minus है तो यहां मान क्या होगा minus हो जाएगा तो जब minus होगा मेरे बच्चो minus मान और यह वाला minus already रहेगा तो यह minus minus क्या हो जाएगे मेरे बच्चो प्लस हो जाएगा इसलिए मैं यहां से देखो निशान अटा लेता हूं इससे अच्छे से समझना तो यह alpha plus beta का मान आ गया अब alpha into beta मूलों का गुननफल क्या होता है मेरे बच्चो c by a होता है c by a c यानिके अंतिम वाला फैक्टर यानिके 8 plus 2 root 5 यह term हो जाएगा c और यह का मान आपको पता ही है 5 plus root 2 अब इन दोनों मानों को दिये गए वेंजक का मान में बठा दीजे आपका अंसर आ जाएगा मेरे बच्चो 2 into alpha beta का मान क्या निकाला है मेरे बच्चों हमने जो निकाला है इसे लिख देता हौ 8 root 2 5 2 root 5 बटे में हो जाएगा 5 plus root 2 यहां आमने लिख दिया alpha plus beta का मान क्या होगा मेरे बच्चो 4 plus root 5 बटे में 5 plus root 2 तो देखो 5 plus root 2 5 plus root 2 कड़ जाएगा यहां से 2 common ले लेंगे तो 2 गुणा 2 हो जाएगा यहां क्या बचेगा 4 plus root 5 नीचे तो आपका already 4 plus root 5 है तो देखो यह कड़िया दो दुनी चाव यानि इस दिये गए वेंजग का मान आपका क्या हैगा मेरे बच्चो 4 आएगा आगई बात समझ में देखो भईया quadratic equation में कुछ नहीं है अगर आपको basic concept basic 2 formula यह पता है आप किसी भी प्रकार के सवाल को हल कर सकते हैं इस पर मेरा वादा है दोस्तों एक फुल वीडियो बहुत जल दे कराऊंगा exam के पहले ही ताकि आपको एक छोटे से वीडियो में पूरा का पूरा concept सिखा सको आइए चलते हैं अगले question क्यों देखिए दोस्तों बहुत सिंपल सा question दिया था time and works है 200 आदमी किसी भवन को 1024 दिन में बनाते हैं तो simple लिख दो 200 गुड़े 1024 यह हो गया कुल काम अब कहा गया है 256 दिन में इसी भवन को बनाने के लिए कितने आदमी लगेंगे तो मेरे बच्चों मान लिया आदमी लगेंगे देखो यह man है यह day है तो यह भी man होगा यह भी day होगा इसे टू टू कर दे रहा हूं इसे one one यह trick मैंने बताया था ना formula आपको तो देखिए यहाँ पर 256 दिन आपको दिया गया है तो पूछा गया है कितने आदमी लगेंगे इसी x का तो मान हमें निकालन है तो सिंप्ली से सौल कर लो दो सो गुने हजार 24 और बटे में क्या हो जाएगा 256 चार से कटा दो चार पंजे बीस जीरो चार चके 24 और देखो मेरे भई क्या हम इसे direct कटा सकते हैं तो जरा सा देखिए अगर 64 है तो 64 से मैं यानि इसे 4 से कटा सकता हूं तो देखो यह भी जब गार 16 से कितने बार में कटेगा मेरे भाई तो जरा सा मैं देखता हूं तब देखो 16 का स्कॉयर 256 होता है यानि कि यह क्या आज आजयागा 16 से 16 बार में कट जाएगा 16 85 और यह 0 800 यानि कुल कितने लोग लगेंगे मेरे वच्चो 800 लोग लगेंगे आगे ना मज़ा आओ और देखो देखिए दोस्तों टाइम एंड वर्क से एक और कुश्चन याद रखिएगा अभी तक दो कुश्चन आ चुके बहुत ही जबरदस्त ऐसा एक कुश्चन आपको हर एक्जाम में देखने को मिलेगा कहा गया कुल दीप और अगरकर दो लोग हैं जो अलग अलग एक भी खेत को आट गंटे और बारा गंटे में काट सकते हैं कर सकते हैं फासल को तो मानलो यह अगर कर आट गंटे में आरी यह वारा दुनी 24 तो देखो इपेशंसी भी हमने निकाल दिया कहा जारा है अगर वे दोनों एक-एक घंटा कारे करें तो फिर अगले घंटे में अगर कर सबसे पहले एक हमकितना काम करेंगी तेन आगरकर कितना काम करेंगा तो दोनों का दो घंटे का कादे क्या होगा मेरे बच्चों 3 प्लस 2 बराबर 5 यानि कि 24 काम करना है और जिसमें से 2 घंटे में ये लोग 5 काम कर देते हैं तो अब मैंने ट्रिक क्या बताया था कि ये 5 घंटा 5 काम जो आया है इसके करीब जाओ तो देखो अगर 6 से घंटे में ये लोग कितना काम कर लेंगे चार पंचे 20 काम, तो मेरे बच्चों बोलो 24 काम करना है, 20 काम कर लिया, कितना काम से बचा चार, तो ये 8 घंटा तो आपका आधा अंसर आ गया है, आप देखो 4 काम बचा, ये 4 काम में आप कौन हाथ देगा, तो पहले कुलदीब काम करने आएगा, तो कुलदीब एक घंटे म कितना काम करेगा, तीन काम करके चला जाएगा, चार में से तीन के एक, यानि कि 8 घंटा और एक 9 घंटा लगी चुका है, और अभी भी हमारा कितना काम बचा है, एक काम बचा है, तो अब उसे कौन करेगा, मेरे बच्चों आगर कर करेगा, तो आगर कर एक घंटे में 2 काम क करने में तो मेरे बच्चों अगर घड़ी का समय इस सवाल में पुछा गया है तो 9 में 9 जोड़ो 18 यानि 18 बचकर 30 मिनट तो घड़ी में कितने होते हैं सामके सवाल को थोड़ा एक लाइन बढ़ा दिया गया गड़ी का समय पूछा गया तो 9 बजे शुरू हुआ साड़े 9 घंटे लगे यानि टोटल 6 घंटे 30 मिनट लगे हैं यानि कि ये बच्चों कितना हो गया सामके 6 बचकर 30 मिनट आ गया ना मज़ा देखो इस टेकनिक से कितनी इ बच्चों बहुत ही सिंपल सा कोश्चन है यह भी देखिए बच्चों वेक्ति और कावे से ही रिलेटेड है मगर यहां मैं कह सकता हूं कि यह में सुरेशन में भी ऐसा पूछा जाता है देखे दोस्तों क्या है चार हज्जाग लोग है एक सहर में एक दिल में 9 लीटर जल क तो एक जलासे है तो इस जलासे का जल कितने दिनों तक चलेगा तो कुछ नहीं करना है मेरे बच्चों चार हज्जाग लोग है हर एक दिन में कितना लीटर जल चाहिए 9 लीटर प्रतिविक्ति तो मान लो कितने दिनों तक चलेगा एक्स दिनों तक चलेगा तो यही तो भा यानि क्या घना वाकार टंकी है लंबाई चोड़ाई उचाई है तो देखें यह वह जाएगा 15-8-6 मीटर मीटर को गुणा करो तो घन मीटर हो जाएगा मेरे बच्चों यह देखो यह लीटर में है और यह कि घन मीटर में है तो इसे बदलने के लिए हम क्या करेंगे मेरे बच्चों तो बहिए इसे ही अच्छे से देखना तो यह 30 यहां भी चार से कड़ गए चार दुनी आठ दो बार में यहां देखो तीन पचे 15 और यहां कड़िया तीन तीन दुना च्छे तो कितना आ गया मेरे बच्चों यहां पर अगर मैं अभी से सॉल्व कर लूं तो द देखिए ऐसे भी कैल्कुलेटिव सवाल आपको एग्जान में मिल सकते हैं कि देखिए दोस्तों जबरतस सवाल दिया गया कितने सारे बच्चे तो इसे देख के भग जाएंगे छोड़ देते हैं इसकी पर नेक्स कर देते हैं देखिए मेरे बच्चों ध्यान दीजिएग तो मेरे भई मैं आज आपको बिल्कुल एक नया तरीका बता रहा हूं इसे अच्छे समझना देखो सबसे पहले दाहिनी तरफना हमेशा वन लाओ तो छे को भगाना है तो क्या करेंगे मैं दोनों तरफने देखो भई या मैने छे से बाग दिया इसे स्क्वाइर लिखो य तो यही मेरे बच्चों यही जो 10 by 6 है ना यही आपका को से की स्क्वाइर अलफा का मान हो जाएगा यह बहुत बढ़ी चीज बता रहा हूं बच्चों इसे ध्यान से देखना और यही पर मेरे बच्चों यही पर देखो को स्क्वाइर अलपा है तो यानि कि से क्वाइर अ चे दो पांच तीया पंदरा तीन पचे पंदरा तीन दुना छे यानि यह हो गया फांच बटे दो और यह वांच बटे तीन अब आख बंद करके यहां पर बैठा दो घया आपका अंसर आ जाएगा देखो घया बैठा रहा हो 27 है कोसे कोजिडी पावर शिक्स अलफा है तो सि तो देखिये दोस्तों इतना जटिल मेथड सवाल था यह मगर देखो इसको मैंने कितने simple method से आपको बता दिया तो ये शायद ही कोई आपको ऐसे बताएगा मेरे बच्चो इसे अच्छे से सीख लो आये चलते हैं अगले question की हो देखो मेरे बच्चो बहुत ही मज़ेदार question है रुक रुक के बस वाला यहां सुनील पूछ दिया था और एक question है 34 वो बच्चो विल्कुल चार्ट वाला है कहा गया है तीसरे खंड में अगर 5000 खर्च कर रहे तो 50 खंड में क्या होगा 10% बराबर 3000 तो 20% बराबर 10,000 वो आप question देखके solve कर ले ना वो मैंने ही बता रहा है देखो भया यह बहुत easy question है इसे अच्छे से समझो सुनील मोटर साइकल से बिना रुके 80 किलोमेटर प्रति घंटा की चाल से तता रुक रुक कर कर 60 किलोमेटर प्रति घंटा की चाल से जाता है तो एक घंटे में बताएं वो कितनी देर के लिए रुकता है बहुत easy question है कुछ मत करो यह 80 में से 60 को गटा दो भई या तो देखो कितना आएगा मेरे भई 80 में से 60 गया 20 यानि एक घंटे में वो 20 किलोमेटर की दूरी कम तै करता है या 20 किलोमेटर प्रति घंटा उसका चाल कम होता है बटा में क्या करो हमेशा previous बिना रुके 80 और हमेशा मीनट में अंसर आएगा ज्यादा तर तो इसे 60 से गुणा करतों यही हो जाएगा मीनट तो 20 चो के 80 चार से के 15 यानि कि वो एक घंटे में कितना देर के लिए रुक रहता मेरे बच्चों 15 मीनट के लिए रुक रहता हाई होब आपको समझ में आ गया होगा मैंने इस पर फुल डीटेल से वीडियो बनाया है प्लिस्ट में जाकर उसे देखना न भूले देखे दोस्तों बहुबूज से एक क्वेश्चन था बहुत ही चुटकियों में सॉल्व होने वाला कहा गया एक सम बहुबूज के अंता कोण और 20 कोण का अनुपाद तो देखे बहिए इंटीरियर एंगल और एक्स्टीरियर एंगल का अनुपाद क्या है चार अनुपाद एक अच्छा भाई मेरे ये बताओ दोनों एंगल को जोड़के कितना होता है एक 180 डिग्री ना होता है तो 4 प्लस 1 इकवर्टू हो गया 180 डिग्री तो 5 इकवर्टू कितना हो जाएगा मेरे बच्चो पांच से इसे डिवाइड कर दो तो पांच तिया पंदरा पांचे के तीस यानि मैं कह सकता हूं कि एक इकाई बराबर कितना हो जाएगा 36 डिग्री आरा बात समझ में पांच इकाई बराबर 180 तो एक इकाई बराबर 36 डिग्री तो ये एक क्या है मेरे बच्चो एक्स्टीरियर एंगल है वही स्कॉन है तो बोलो भाईया घुजा की संक्याम कैसे ग्याद करते हैं तो 360 बट की देखें मेरे दोस्तों में सुरेशन से क्ष Enrico देखें वह सबसे पहले आपको एक संकू बना देता हूं देखिए ये संकू क्या इस प्रकार से संकू बना लिया गया क्या कम क्यों की हुचाई ऑच्छाई क्यों थी मेरे बच्छों यहीइं बच्चों का हैपी बड़े वाला टोपी देखे होंगे ना यहीं होता है संकू तो संकू की उचाई आपको दी गई है 3 तो मेरे बच्चों की आपको आर पता नहीं है तो पहले तो आर पता करना होगा तो आर कैसे पता करते हैं तो आर बराबर क्या होता है ये L का square minus ये उचाई H का square तो बहिया यहां बैटालो 16 का square और H हो जाएगा 3 root अंडर 23 का square तो भाई जरा इसे क्या करेंगे और यह जरा सा solve करते है 16 का square कितना होता है 256 और यहां पर कितना हो जाएगा भई 3 का square 9 और 30 गुना करते हो तो हो जाएंगे 207 यानि रूट अंडर 49 यानि के 7 यानि कि मेरे बच्चों Schlagenishment है ये साथ concentration होगा तो जब Schulichaekt में साथ cmet应वीटर मिल इतो SC-style trial xaras था और एल कितना था आपका 16 component साथ कर गए उसे सुलागर कर दीजिए कितना आ जायगा 352 वर्ग सेंटी मीटर तो देखो मेरे बच्चों यह हो गया वह क्रप्रिष्ट की तुरिज्या तो देखे कितने सिंपल तरीके से हम ने इसे सॉल्ब कर लिया आईए चलते हैं अगले कुश्चिन की वह देखे दोस्तों यह कुश्चन नमर 51 सिंप्लिफिकेशन से यह होमवर इसका आंसर मेरे बच्चों कमेंट सेक्षन में जरूर करना यह तो आप स्वाप करी लोगे इतनी बार बता चुका हूं तो इसका जरूर करिएगा वह आपके कमेंट का हमेशा इंतिजार रहता है तो देखे दोस्तों नमर 52 सिंप्रिफिकेशन से बहुत इंपॉर्टेंट क इस फॉर्मला में भी बिठा करके निकाल लेते हैं तो मगर बच्चों थोड़ा कैल्गुलेशन में टाइम लगता बट यह सबसे सटीक तरीका है तो इसे याद रखना मगर आईए मैं आपको एक नया तरीका बता रहा हूं इसे अच्छे से समझना कि मेरे बच्चों С.I. साधारण ब्याज का मतलब कि आगा परती वर्स आठ परसेंट ब्याज है तो तीन साल में कितना होगा 8,3,4 परसेंट होगा और यही अगर C.I. में मैं निकालू तो C.I. में निकालनेगा क्या तरीका है देखो आठ परसेंट दर है तीन साल का तो तीन से गुणा कर दो कितना हो गया आठ तरीके 24 और फिर यही 24 और आठ को गुणा कर दो तो कितना हो जाएगा आठ चोगे 32 आठ धूरी 16 और तीन 19 और उसके बाद क्या करो दो अंके बाद दस्वलो दे दो तो भाईया यह देखो लगबग हो जाएगा 24 और 25.97 संथिंग होता है तो यह 9,2 आ रहा है आपर मगर लम सम में आपको लगबग इतना मिल जाएगा यानि कि देखो मेरे भाई CDC बात है कि यह हुआ आपका 24 परसेंट और यह हुआ 25 दस्वलो नो दो तो कितना अंतर हो रहा है मेरे बच्चों घटालो तो देखो 1.92 परसेंट अब क्या करो यही जो 45 तो रुपय है ना इसी का 1.92 परसेंट के आसपास निकाल दो और लम सम में आपको आंसर यहां पर मिल जाएगा तो देखो मेरे भाई मैंने यहां पर कटा दिया अब जरहा समय इसे गुणा कर दूँ तो 192 में अगर 45 से गुणा करूं तो क्या होगा पार्दूनी 10,45 ए,46 हासिल 4, 5, 5, 4, 9, 4, 9, 8, 4, 9, 34, 36 हासिल रहे, 3, 4, 4, 3, 7 अब देखो मेरे यानि कि मेरे बच्चों देखो यहां माफ कीजिएगा यहां 7 होगा च्रामा करें 2.972 के आसपास होता है अगर यह वाली वेल्यू आपको याद रहे तो साथ से गुणा कर लेना तो यहां गुणा थोड़ा चेंज हो जाएगा तो आपका आंसर यहां पर आ जाएगा मेरे चल्दी आप इसे बनाना चाहते हैं तो देखिए वाईया यह जो मैंने तरीका बताया लंब समने आप इसका निकाल लेना तो याद रहना चाहिए पच्चीज दस्मलों नौ साथ संथिंग होता है इसका वेल्यू तो नौ साथ अगर मैं करूंगा थोड़ा बढ़ जाएग क्यूंकि आपका साथ में कौन खड़ा है दोस्तों रण भूमी मैंज देखें दोस्तों कहा गया एकस वान एकस टू एकसरी डॉट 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 एकसें का अंग गणिते माद्धे कितना है मेरे बच्चो एक तो एकस वन बाई के कॉमा एकस टू बाई के कालू उपर वाले दिये गए सीरीज का तो क्या होगा सभी को जोड करके एन तक जगह है तो एन से डिवाइड करेंगे यानि टोटल आ जाएगा एन गुना एक यानि के एन तो इसमें क्या करना कुछ नहीं करना मेरे बच्चों देखो अगर इसका आउसत एक है तो मैं एक कि दिया मगर अब देखो इनी संख्याओं में चेंजेज देखो यहां सभी संख्या में के से भाग दिया गया है तो जाहिजी बात है एवरेज में भी के से भाग ही जाएगा तो यहां पर आपका आंसर क्या हो जाएगा वन वाई के ऑप्शन नंबर सी तो देखा आपने कि चुटकियों में हमने इसे solve कर दिया और यहां पर बच्चे घबडाते हैं ऐसे questions को देखकर आए चलते हैं अगले question कि देखिए दोस्तों बहुत ही simple question है question number 56 कहा गया है कि 108900 का वर्मूल तो मेरे बच्चों simple सी चीज़े वर्मूल आपको याद होना चाहिए मैं तो अपनी यानि कि इसका वर्मूल 33 हो गया और यहां 20 है तो एक जीरो बाहर आ जाएगा यानि कि 330 इसका अंसर हो जाएगा और अगर दोस्तों अगर आपको इससे भी बड़े-बड़े संख्याओं का वर्मूल और घनमूल निकालना है तो मेरे playlist में जाकर वर्मूल तदा घनमूल को जरूर देखें 15 मिनट का वीडियो है मगर उस वीडियो से जीवन भर आप अर्मूल और घनमूल चुटकियों में निकालना सीख जाओगे आए चलते हैं अगले question की और question number 63 में देखिए मेरे बच्चों इसमें कहा गया है कि X4738 है अगर यह संख्या 9 से विभाज्य है तो X क अस्थान पर क्या होगा तो 9 से कटने का नियम सिंपल है सभी अंकों को जोड़के देखो 9 से कट रहा है कि नहीं तो आरतीनी 11 11 7 18 18 18 4 22 अब मेरे बच्चों 22 तो मेरे को यहां तक मिल गया है अब आभी लोग जरा सा सोचिए कि यहां पर मैं क्या बैठा हूं जो 9 से सबसे न जो 9 से कटेगी तो यहां 22 है यानि अगर मैं इसमें अगर 5 दे दू तो 25 27 हो जाएगा और यह संक्या 9 से भी बाजित हो जाएगी इसका मतलब क्या कि X का मान आपका क्या होगा 5 होगा तो देखिए अंसर हो गया option number D 5 आ गई बात समझ में आईए दोस्तों question number 69 देखिए profit and loss ह है बहुत अच्छा MRP पर question है हिमानसी एक लड़की है जो एक T-shirt को MRP पर 20% के छूट पर खरीदती है तो मालो मेरे बच्चों अगर MRP मालो 100 रुपीज है तो हिमानसी उसे कितने पर खरीदती है 20% छूट यानि के 80 रुपए में खरीदती है अब क्या किया हिमानसी ने उसी कि टी-शिर्ट को पुना MRP पर बेच दिया यानि कि अब उसका हिमानसी का सेलिंग प्रैस क्या हो जाएगा 20 पुना 100 रुपığını बेच दिया तो बीस्टों के अस्ती चार से कड़ें पच्चीस यानि कि पूरे लेन दिन में हिवानसी को क्या हुआ मेरे बच्चों पच्चीस प्रतीसत का लाव हो गया आगई बात समझ में तो देखो ऐसे चुटकियों वाले क्वेश्चन भी आपको एक्जाम में मिलेंगे आगे आना म करो कितना हो गया साथी है 21 से भाग देदो 105 में क्या हो जाएगा पांच बार में तो माइनस पांच हो गया यहां तेही से तो क्या हो जाएगा अठारा अठारा से भाग गया नबे में क्या हो जाएगा पांच 22 में से पांच जाएगा कितना हो जाएगा मेरे बच्चों 22 में solve किया इस मेथड को ध्यान दीजिएगा बच्चों भरबली बना सकते हो देखे दोस्तों कोडिनेट जिमेट्री निर्देसांग से सीर्स दिये गए तीन बिंदू है इनके द्वारा बनने वाला त्रिवुच क्या होगा कहा गया संबाहू विसंबाहू संदुई बाहू या संकॉन ऐसे पूछा गया तो मानलो यह इसका मैं नाम दे दिया दो बिंदू की बीच की दूरी निकालने का फॉर्मला क्या है तो पहले एभी निकालो लूँ एवी का फॉर्मला क्या होता मेरे बच्चे तो एकस्टू माइनस x1 प्लस y2-y1 यह फॉर्मला आप लोग निश्च्री तुरूप से जानते होंगे तो दौनों को घटाओ तो तो यहीं से तो पता चल गया कि कि दो भूजा अलग है यानि कि अब देखो वैइए अगर मैं सी यह निकाले के लिए क्या करूंगा चार मैं से यह यानि के रूट सतरा तो देखो तीनों के तीनों बुझा अलग अलग हैं यानि कि यह जाती है दो बिंदूओं के बीश की दूरी तो इसे अच्छे से समझना भाईया तीनों बुझा निकाल लिया कि तीनों अलग है तो बिसम बाउत्री बुझे आए चलते हैं अंगली कोशन की ओर देखिए दोस्तों कहां यह देखिए बहुत एक इंपोर्टेंट कोश्चन पर्सेंटेश से पचासी पर्सेंट वेतन को खर्च करके आलोब बारा सो रुपए बचाता है तो मेरे बच्चों सो में से पचासी खर्च कर देया यानि 15 पर्सेंट वराबर राबर रास रुपए के तो उसका मासिक वेतन कितना है तो पर्सेंट यानि क्या हो जाएगा बारा सो गुने सो बटे में पंदरा पंदरा अठे एक सो बीच जीरो यानि के आट अजया रुपए उसका मासिक वेतन होगा आ गही बात समझ में देखो एक लाली बॉप क्वेश्चन आपको बीच में डाल दिया गया था देखे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 88 लिखने में बहुत बड़ा था इसलिए मैंने आपको सोचा कि पढ़के और डाइग्राम बनाते हुए समझाओं तो आपको एक ही बार में समझने आ जाएगा कहा गया है ABC एक त्रिबुज है और DEF देखिए मेरे बच्चों घ्यान द देता हूं तो देखिए एक त्रिबुज बन गया अब कहा जा रहा है कि जो BE है BE जो है वो और CF जो है वो दोनों एक दूसरे को काटते हैं तो देखिए कहा जा रहा है यहां दिया गया इसका मान X है और यह बिदू का मान है Y तो कहा जा रहा है कि इस X, Y का मान बताएं और आपको चार ओप्सन दिया गया है तो मेरे बच्चों एक सिंपल सी चीज है यहाँ पर चलिए मैं आपको ओप्सन यहाँ पर मैं लिख करके दे देता हूं तकीत x y का जो मान पूछा गया है यह x y का जो मान पूछा गया यह b e के रूप में आपसे पूछा गया है एक बड़ बीसी के रूप में पूछा गया है तो एक बड़ दो बीसी दो बड़ तीन बीसी और उसके बाद आपको मान दिया गया एक बड़ चार बीसी या एक गए हैं मेरे बच्चों तो यह चारो आप्सन में कौन सा सही होगा तो देखिए एक सिंपल से चीज़े हम लोग बेसिक फॉर्मूला भी जानते हैं दोस्तों कि जब मैं जो में आपको बताया भी है जो बच्चे नए है मेरे चैनल पर वह जो में जाकर के जरूर देखिएगा मेरे बच्चों तो देखिए इसमें क्या है मेरे भाई सीडी सी एक बात है अगर मैं आपसे यह कहूं कि यह जो जब एक त्रिवुज के मर्दे बिंदूओं को मिलाने वाली रेका से यहां जो यह जो रेका बनती है तो यह FE जो रेका होती है यह समानांतर BC की होती है और एक बच्चों XY का मान BC के रूप में पूछा है तो आप XY का मान क्या निकाल सकते हो अब देखो यह एक त्रिवुज हो गया यह एक त्रिवुज हो गया डी एफ अब देखो इन दोनों के मद्दे बिंदूओं को देखो यहां पर अगर मिला दिया एक रेका तो यह वाली तो भाई क्या आंसर आजाएगा आपका आंसर हो जाएगा ऑप्सन नंबर सी वीजी बटे में चार आगई बात समझ में तो देखो यह क्वेश्चन इस प्रकार से दिया था यह थोड़ा हो सकता है पढ़के बच्चों को डाइग्राम बनाने में दिखका तो इसलिए मैंने क्वेश्चन को पढ़ते पढ़ते डाइग्राम बनाया ताकि आप सुनके सवाल को डाइग्राम बनाते हुए देखकर इसे अच्छे से पूरे चीज़ को समझ जाए आए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर देखे दोस्तों बहुत ही मज़ेदार कोश्चन ने का गया निनलिखित में से किसमे 5 बटा 16 जोड़ने पर एक प्राप्त होगा कुछ मत करो भई यह से भी सवाल देखको नीचे 16 है तो देखो यह 32 है यहां भी 32 है यानि इनी दोनों में से अंसर होगा क्योंकि इसके यह ग दूनी यानि 25 दस तो देखो 32 बटा में 32 खटके क्या आगया यानि कब आया जब हमने 22 बटा 32 में 5 बटे 16 को जोड़ा तो बच्चों चलिए बहुत अच्छा सेशन रहा आई होप आप लोगों को मज़ा आएगा इस वीडियो में ठीक है तो चलिए अगले दिन फिर मिलते ह नए सेट के साथ तब तक के लिए दोस्तों घेर सारा प्यार दीजिएगा मेरे इस वीडियो को बहुत एक से जबर्दस कुश्चन आये तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय जय भारत